हेलो फ्रेंड वैलकम टू माज चानल मैं हूशीतल और आज मैं आपके लिए बहुत ही जुन्दर भूखे लेकर आई हूँ आज की इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि इस भूखे को सिंपल तरीके से कैसे बनाते हैं वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले वीडियोस को आप देखा है और उनका नौटिफिकेशन आपको मिल सके अगर आपने पहले से सब्सक्राइब कर र आप गाइब तो Floral Tape, Velvet Cloth, Plasticky Pottle, Golden Wires, Sorry Golden Color, Paintbrush, Cutter, Caesar, Thermical Walls, थोड़ा सा Cotton, Wire Cutter, और कुछ Twinks, यह हम बनाना सीखेंगे, किस तरके से मैंने बनाया है? Let's start making, सबसे पहले हम किसी भी पेड़ की Green Punches को ले लेंगे, और उनकी कर्तियों के सिरके से अलग कर देंगे. एक पाइपर इन ब्रांचेस को टेप की हेल्प से स्क्वाइरल शेप में चिपका देंगे. इनकी छोटी प्रांचेस को हम अलग कर देंगे, इन्हें हम अलग से चिपका देंगे, स्क्वाइरल शेप में. थोड़ा क्यारफुली रहना होगा, अधर वैसे तूट सकती हैं. हमें इस बात का ध्याम रखना हैं, कि सबी जो ब्रांचेसें को एक ही डायरेक्शन में पूल करने हैं. इससे हमें कई सारे ब्रांचेस को अलग अलग चिपकाना होगा. इन्हें पूल कर देने के बाद सैटल होने के लिए तीन से चाव दिनों तक रखना हैं, ताकि यह अच्छे से ट्राय हो जाएं. जब यह अच्छे से सूख जाएंगी, तब हमें इनका यूज़ करना है. सूखने के बाद यह कुछ इस तरकी हो जाएंगी. हमें ने दीरे से केरफुली निकाल लेना है. केरफुली हम इन सारी टेप्स को निकाल लेंगे, जो सैटल कर निकले हमें लगाएथी. हमें ने दीरे से बाहर निकाल लेना है. और इस बात के अद्धान रखना है कि यह तूटे ना. यह कुछ इस तरह के शेप में आ गई है. इस तरह के कई ट्विंक्स यह तयार हैं. अब मैंने पैंट करना है. इनके उपरी भाव में हम गोल्डन एकलिक कलर गाएंगे. सारी ट्विंक्स को हम कलर कर देंगे. अब इन्हें ट्राय होने के लिए रख देंगे. प्लास्टिक के बाटल पर हम कुछ पत्तियां ट्रॉव करेंगे और इन्हें कट करनी है. इन्हें भी हमें गोल्डन पैंट करना है. इसके लिए हमें दो कोट लगाने होंगे ताकि इसका कलर जो है वह ज़्यादा अच्छे से दिखें. इन्हें ड्राय होने के लिए रख देंगे. अब एक वेलवेट फ्लॉड लेंगे इसका एक छोटा सा स्क्वायर कट करेंगे. फ्लॉरल वायर का एकम टुकडा कट करेंगे. इसके बिच थर्मा को बॉल रखकर इससे फूर्ड करेंगे. थोड़ा कॉटन लेकर इससे कवर करेंगे. वेलवेट क्लॉड लेकर इसको पूरी तरकी से कवर करेंगे. अब इससे थ्रेट की मदद से टाइटली बान देंगे. एक्स्ट्रा क्लॉड जो हैं इससे हम कट कर देंगे. अब फ्लोरल टेप लेकर हम इसके निचले भाग को पूरी तरकी से कवर करेंगे. जैसे हम इससे कवर करेंगे ये एक कली की शेप में दिखाए देने लगेगा. हमें एसी हैं और कई साइट कलें तयार करनी हैं. जो हमने ट्विंक तयार करके रखी थी हम उससे लेना है इसे फ्लोरल टेप से कलर की नीचे वाली भाग को कबर करना है. इसी के साथ हम जो हमने कले तयार कर रखी हैं उसे भी एड़ करेंगे. इस तरह हमरी जो ट्विंक है वो आप एक ग्रीन ब्रांश की रूप में दिखाए देगी. आप एक प्रांश की रूप में और भी ब्रांश तयार करनी है और एड़ करनी है. आप एक प्रांश की रूप में दिखाए देगे देगे. आप एक प्रांश। कुछ प्रांचेस में हमें जो लीट्स तयार के रिखती इसे भी आड़ करना है कि मैंने कई सारी ब्रांचेस तयार करके रखी है अब हम इने एक एक करके असेंबल करेंगे ताकि हमारी जो प्रांचेस है वो एक पुकी की तरह नजर आएंगे फ्लॉरल टेप की मदद से हम इसे पुरी देके से असेंबल करेंगे और नहीं कवर करेंगे करेंगे कि पुरी तरीकी से रेडी हैं तो इसकी कर्लियों को थोड़ा सा साइटल भी कर सकते हैं मेरा ये वीडियो देखने के लिए थैंक्स करेंगे झाल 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 झाल